ये एलियन इस लड़की की नकल उतार रहा था। ये देखकर वो लड़की उसके ऊपर हमला कर देती है और वो एलियन भी उसे एक पंच मार देता है, जिसकी वजह से वो लड़की बेहोश हो जाती है। अब वो एलियन उस लड़की के पास आकर लेट जाता है। थोड़ी देर बाद जब उस लड़की की आंख खुलती है तो वो एलियन को देखकर काफी डर जाती है और वहाँ से भागने की कोशिश करने लगती है, लेकिन इससे पहले कि वो लड़की वहाँ से भाग पाती, वो एलियन उसे पकड़ लेता है। लड़की उस एलियन को हटाने की कोशिश करती है, लेकिन इससे कोई फायदा नहीं होता, क्योंकि जितनी ताकत वो लड़की लगा रही थी उतनी ही ताकत का इस्तेमाल वो एलियन कर रहा था। अब वो लड़की समझ चुकी थी कि वो एलियन उसकी नकल उतार रहा है, जिसके बाद वो लड़की अपने शरीर को ढीला छोड़ देती है और एलियन से अलग हो जाती है। अब वो लड़की चालाकी से उस एलियन को एक दीवार के पास ले जाती है और उसके हाथ में एक बॉम्ब रख देती है, लेकिन जैसे ही वो एलियन को टच करती है उसका पूरा शरीर बदलकर लड़की की शक्ल ले लेता है, जिसे देखकर वो लड़की काफी डर जाती है और उस बॉम्ब की पिन को खींचकर वहाँ से भाग जाती है। तभी हमें पता चलता है कि कुछ दिनों पहले एक उल्कापिंड इस धरती से टकरा गया था, जिसके बाद उस जगह के पास एक खतरनाक रेडिएशन फैलने लगता है, जिसकी जांच के लिए ये लड़की अपने साथियों के साथ उस उल्कापिंड के पास जाने लगती है, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि उस तक पहुंचने के लिए उसे कई सारी अनोखी चीजों का सामना करना पड़ेगा।